नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा. इस विडियो में हम दिसकस करेंगे की पैन्टोसैग दिएसर कैपसूल का उप्योक है कंदिशन्स में किया जाता है. Pantosec DSR Capsule को कैसे लेना चाहिए और Pantosec DSR Capsule की वज़े से क्या side effects हो सकते हैं Pantosec DSR Capsule पेट में उत्पन होने वाले acid की मात्रा को कम करता है Pantosec DSR Capsule का उत्योग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बधजमी होने पर, खटी दकारे आने पर, सीने में जलन होने पर और पेट में अलसर होने पर Pantosec DSR Capsule का उत्योग किया जाता है जैसे दर्थ को कम करने के लिए उत्योग की जाने वाली दवाओं की वज़से पेट में जलन, पेट में दर्थ या पेट में अलसर हो सकती है इसलिए इन साइड इफेक्स को रोकने के लिए भी आपका डॉक्तर Pantosec DSR Capsule को दर्थ की दवाओं के साथ लेने की सला दे सकता है ज्यादातर एंटिबायोतिक दवाओं के सामान्य साइड इफेक्स में उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है इसलिए एंटिबायोतिक दवाओं की वज़से ये साइड इफेक्स ना हो इसलिए आपका डॉक्तर पेंटोसेक दिएसर कैपसूल को एंटिबायोतिक दवाओं के साथ भी लेने की सला दे सकता है इसके अलावा पेंटोसेक दिएसर कैपसूल का उपयोग कुछ मेडिकल कंडिशन्स जैसे गैस्ट्रिक अलसर, एसिड रिफलक्स और जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम को ट्रीट करने के लिए भी किया जाता है जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम एक ऐसी स्थिती है जिसमें पेट में एसिड का उतपादन बहुत अधिक होता है पैंटोसेक दिएसर एक ब्रैंड नेम है पैंटोसेक दिएसर कैपसूल के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है Pantosac DSR Capsule के अंदर salt composition Pantoprajole और Domperidone होता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे कि Pantosac DSR Capsule की वज़े से क्या side effects हो सकते हैं वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में Pantosac DSR Capsule की वज़े से कोई side effects नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में Pantosac DSR Capsule की वज़े से कुछ सामान्य side effects हो सकते हैं जैसे पेट में दर्द, पेट से गैस निकलना, मुँ में सूखापन, सिरदर्द, शरीर की मास्पेसियों या जोडों में दर्द होना, चक्कर आना वद्दस्थ होने की समस्या हो सकती हैं इसके अलावा Pantosac DSR Capsule की वज़े से कुछ व्यक्तियों में कब्स की समस्या भी हो सकती हैं लंबे समय तक Pantosac DSR Capsule का सेवन करने से यानि कई महीनों या कई सालों तक Pantosac DSR Capsule को लेने से शरीर में विटामिन सी, विटामिन बी 12, कैल्शियम, आईरन और मैगनीशियम की कमी हो सकती हैं इसलिए डॉक्तर की सला के बिना Pantosac DSR Capsule को दो सपता से अधिक नहीं लेना चाहिए लंबे समय तक या दिन में कई बार Pantosac DSR Capsule को लेने से औस्कियोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है औस्कियोपोरोसिस होने पर शरीर की हड्डिया बहुत ही कमजोर वा अंदर से खोखली हो जाती है Pantosac DSR Capsule की वज़े से औस्कियोपोरोसिस तभी होता है जब Pantosac DSR Capsule का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से Pantosac DSR Capsule को ले रहे हैं आपको कैल्शियम और विटामिन D के सप्लिमेंट्स डॉक्तर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए ताकि ऑस्टियोपोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके या आपको कैल्शियम से भरपूर खादे पदार्थों का सेवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए और विटामिन D के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनिट सुबह की धूप में बैठना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे की पैंटोसेक DSR कैपसूल को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर पैंटोसेक DSR कैपसूल को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सलाह देते हैं Pantosec DSR Capsule को खाना खाने से कम से कम एक घंटे पहले लेना चाहिए Pantosec DSR Capsule की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको Pantosec DSR Capsule को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए अब हम जानेंगे कि क्या Pregnant महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं Pantosec DSR Capsule को ले सकती है या नहीं वैसे Pregnant महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए Pantosec DSR Capsule का सेवन करना recommended नहीं है लेकिन ज्यादा जरूरत पढ़ने पर डॉक्तर Pregnant महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को Pantosec DSR Capsule को लेने की सला दे सकता है इसलिए डॉक्तर की सला के बिना Pregnant महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को Pantosec DSR Capsule को नहीं लेना चाहिए